Ashok Mahto जी को जो लोग क्रिमिनल कहता है, शायद उनको उनका हिस्ट्री मालूम नहीं है। वो क्रिमिनल नहीं है, बल्कि समाज के इज्जत को, समाज के मान सम्मान को बचाने का उन्होंने काम किया। आज उन्हीं का then है कि जिला में लोग सर उठा करके चल रहे हैं। जिस समय उनका शादी होना था, दाम्पत्य जीवन बिताना था, उस समय बेचारे कष्ट में रहे। अब कम से कम शादी किए हैं, हम लोग को खुशी हुई। पत्नी भी लगता है काफ़ी पढ़ी लिखी और एक्टिव हैं, सब सौम्य भी हैं और उस तरह का उम्मीदवार को उतारे हैं लालू जी, यह सराहनीय कदम है। और ऐसे भी लालू जी गरीबों, दलितों, पिछड़ों का आवाज़ रहे हैं। मुझे भी सब, पहली बार समाज में अगर मान सम्मान मिला तो वो लालू जी का ही then है। चूँकि मैं जिस समय मात्र इक्कीस साल की थी, उसी समय लालू जी मुझे कोऑपरेटिव बैंक के डायरेक्टर बनाए थे।
क्या बात बोल रहे हैं?
सही बोल रहे हैं।
आपकी कितनी उम्र थी?
इक्कीस वर्ष, और उसी समय हम हाईलाइटेड हो गए।
आप Kushwaha समाज से हैं।
हाँ।
तो Munger में क्या लग रहा है, क्या होगा?
नहीं, उनकी जीत होगी।
किनकी जीत होगी?
Ashok Mahto के पत्नी का Anita Devi के।
जीत जाएंगे?
हाँ, जीत जाएगी।
मीडिया में Ashok Mahto के लिए कुख्यात गैंगस्टर, क्रिमिनल और पता नहीं क्या क्या कहा जा रहा है। Ashok Mahto की पत्नी चुनाव लड़ रही है Munger से और Ashok Mahto के लिए मीडिया के इस तरह की भाषा है मीडिया की तरफ से। हमारे साथ डॉक्टर सौरभ सुमन है, राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित है, बहुजन समाज की महिला है, समाज सेवी है। मैडम, Ashok Mahto के बारे में तो जान ही रही हैं क्योंकि आप Nawada जिला से हैं और वो भी Nawada जिला से हैं और Munger में चुनाव लड़ रहे हैं जाके, उनकी पत्नी लड़ रही हैं। उनके लिए मीडिया में जो इस्तेमाल किया जा रहा है कुख्यात गैंगस्टर, क्रिमिनल, क्या कहेंगे कि बाकी जो नेता होते हैं अपराधी किस्म के, उनके लिए इस तरह का शब्द का प्रयोग नहीं किया जाता है?
देखिए, मेनली है कि Ashok Mahto बहुजन के बेटा हैं, इसलिए इनके छवि को बर्बाद करने के लिए कहा जा रहा है। ऐसी कोई बात नहीं है। वो समाज की लड़ाई थी, वो अपने समाज की लड़ाई लड़े और समाज की लड़ाई लड़ने में उन्हें जीत भी मिली। भले ही उनका पर्सनल लाइफ बहुत कष्टदायी बीता, लेकिन हम समझते हैं कि जो बहुजनों की लड़ाई थी उसमें उन्हीं का then है कि आज Warisaliganj में लोग सफलता प्राप्त किए और आज शान शौकत के साथ मार्केट जाना, सब तरह से स्वतंत्रता महसूस कर रहे हैं। कुछ दिन पहले ऐसा था कि जो भी बहुजन समाज के लोग थे वो बिल्कुल हम ये कह सकते हैं कि गुलाम थे और बहुत तरह की यातनाएं सहनी पड़ती थी। उनके मान सम्मान, इज्जत, धन संपत्ति सब चीज़ पर आफत था। उसको लौटाने का काम ये Ashok Mahto जी किए। और Ashok Mahto जी को जो लोग क्रिमिनल कहता है, शायद उनको उनका हिस्ट्री मालूम नहीं है। वो क्रिमिनल नहीं है, बल्कि समाज के इज्जत को, समाज के मान सम्मान को बचाने का उन्होंने काम किया। और ये कदम समाज के लिए, हम भी एक समाज की बेटी हैं, उस दृष्टिकोण से हम समझते हैं कि उन्होंने जो भी कदम उठाया वो सराहनीय कदम था। आज उन्हीं का then है कि ज़िला में लोग सर उठा करके चल रहे हैं और मान सम्मान उन्हें मिल रहा है।
अगर हाँ।
जहाँ तक मीडिया की बात है तो आप बुरा नहीं माने, लेकिन मीडिया तो गोदी मीडिया है, जो ऐसा सरकार बोलने को बोलती है वैसा मीडिया के लोग बोलते हैं।
मीडिया। हम काहे बुरा माने?
लेकिन सच्चाई है कि जो मीडिया के लोगों को जिस चीज़ को हाईलाइट करना चाहिए वो नहीं करके, और जो नहीं करना चाहिए वो हाईलाइट करने का काम करती है।
हम्म। हम्म।
और यही कारण है कि आज मीडिया चौथा स्तंभ रहते हुए भी बदनाम है।
हम्म। Ashok Mahto अगर नहीं उस समय एक्टिव होते तो क्या होता?
देखिए, नहीं, ये महिलाओं के इज्जत आबरू का सवाल था, धन संपत्ति का सवाल था, जात पात का सवाल था, यह सब आज भी शायद बरकरार होता अगर वो इस तरह से कदम नहीं उठाते तो।
चुनाव जैसे उनकी पत्नी लड़े, आपको पता ही होगा कि शादी किए हैं, तो शादी के लिए क्या कहिएगा?
हाँ। नहीं, अच्छा किए। किसी भी आदमी को दाम्पत्य जीवन तो जरूरी है। जिस समय उनका शादी होना था, दाम्पत्य जीवन बिताना था, उस समय बेचारे कष्ट में रहे। अब कम से कम शादी किए हैं, हम लोग को खुशी हुई, हम भी फेसबुक पर बधाई उनको दिए। और मुझे तो अच्छा लगा शादी की किए। पत्नी भी लगता है काफ़ी पढ़ी लिखी और एक्टिव हैं, सब सौम्य भी हैं, और उस तरह का उम्मीदवार को उतारे हैं लालू जी, यह सराहनीय कदम है। और ऐसे भी लालू जी गरीबों, दलितों, पिछड़ों का आवाज़ रहे हैं। मुझे भी सब, पहली बार समाज में अगर मान सम्मान मिला तो वो लालू जी का ही then है। चूँकि मैं जिस समय मात्र 21 साल की थी, उसी समय लालू जी मुझे कोऑपरेटिव बैंक के डायरेक्टर बनाए थे।
क्या बात बोल रहे हैं?
सही बोल रहे हैं।
आपकी कितनी उम्र थी?
21 वर्ष।
मैंने उस इक्कीस वर्ष में लोग होश संभालता है और हम कोऑपरेटिव बैंक के डायरेक्टर हुए थे।
आप Kushwaha समाज से हैं।
हाँ, हम Kushwaha
लोग कहे कि कहते हैं लालू जी खाली जादवे के लिए किए, इसलिए हम पूछ रहे हैं।
नहीं, शुरू में ये 93 की बात है।
कैसे कैसे हुआ वो प्रकरण?
उस समय देखिए एक ही समाज के लोग उसमें डायरेक्टर और चेयरमैन हुआ करते थे।
Bhumihar समाज के बोलिए ना कोई
हाँ, तब लालू जी जब आए तो हम लोग को मतलब महिला कोटा से मुझे बनाए और शिव पूजन बाबू भी Kushwaha समाज से आते थे, उनको भी अध्यक्ष बनाए और बाकी सभी समाज के लोग का, जैसे शेड्यूल कास्ट में, ओबीसी में भी कई जातियों को मिला करके वो सात लोगों को डायरेक्टर बनाए थे, नॉमिनेट किए थे, उसमें मैं भी थी।
हम्म हम्म
और उस समय जब हम लोग पहली बार डायरेक्टर हुए थे तो पूरे जिला में हम लोग का सम्मान हुआ था, सभी प्रखंड में, सभी बैंकों में सम्मानित किया गया था और उसी समय हम हाईलाइटेड हो गए।
हम्म।
क्योंकि बहुत मैंने क्या बताया जाए कि कितना सम्मान मिला उतना हम कह नहीं सकते हैं, उम्मीद उसके हजार गुना सम्मान मिला था।
अब सम्मान इतना मिला कि आप राष्ट्रपति पुरस्कार से सम्मानित।
हाँ, आज तो हैं राष्ट्रपति से, महामहिम राष्ट्रपति से सम्मानित तो हैं।
उसमें Pranab Mukherjee थे।
हाँ, Pranab Mukherjee थे।
तो कैसे नजर पड़ी आप पर Lalu Yadav की?
नज़र ने समाज से नाम मांगा गया तब मेरा ही नाम आया, चूँकि उस समय जिला में कोई महिला, ओबीसी की महिला समाज के बीच काम नहीं करती थी। हम समझते हैं कि हम पहले ही महिला होंगे, उस होंगे नहीं थे ही, तो मेरा नाम गया।
अच्छा, तो Munger में क्या लग रहा है, क्या होगा?
नहीं, उनकी जीत होगी।
किनकी जीत होगी?
Ashok Mahto के पत्नी का Anita Devi के।
जीत जाएंगे?
हाँ, जीत जाएगी।
कैसे कह सकते हैं? वहाँ Dhanuk सबसे ज्यादा आबादी है और Dhanuk से ब्याह किए हैं।
कैसे वहाँ Dhanuk की आबादी है तो वो भी तो उसी समाज से हैं, Ashok Mahto भी।
हाँ हाँ, Kurmi Dhanuk में तो एक ही समान है।
हाँ, और दूसरा चीज की जो ओबीसी की आबादी है, हम समझते हैं कि उसमें ओबीसी यह सब नहीं होगा, Ashok Mahto के छवि पर लोग वोट दे देगा।
कैसी छवि है Ashok Mahto की?
अच्छी छवि है। समाज में किसी तरह का लोग आफत में आएंगे तो Ashok Mahto को याद करेंगे तो खड़ा रहेंगे, ये तो है।
मतलब कभी समाज में
जैसे आफत आ गया या किसी व्यक्ति को व्यक्ति विशेष पर भी आफत आया और वो अगर चला गया अशोक जी के यहाँ तो वो खड़ा रहेंगे उसके लिए, वो अपना नहीं देखेंगे कि हमारा क्या होगा, वो व्यक्ति को मदद कर देंगे।
तो वहाँ के जो Kurmi Dhanuk हैं, Nitish Kumar के नाम पर Lalan Singh को वोट नहीं देंगे क्या?
नहीं, नहीं देंगे।
Lalan Singh वहाँ काम क्या किए, ये देखना है ना। अभी तक हम तो नहीं समझते कि कोई उदाहरण दिया जा सकता है कि एक भी कॉलेज खोल दिए या यूनिवर्सिटी खोले या किसी भी तरह का एक छोटा सा भी काम दिखाने के लिए नहीं है।
तो Lalan Singh खुदे भाषण देते थे मंच पर कि मोदी जी क्या किए, ये सब भाषण था ये है।
हाँ। हाँ।
शुक्रिया बातचीत किए डॉक्टर सौरभ सुमन जी से, Kushwaha समाज से आती है, Nawada से हैं और राष्ट्रपति सम्मान से सम्मानित हैं समाज सेवा के लिए। इनसे बात की अशोक महतो के लेके कि मीडिया में किस तरह से उनको क्रिमिनल, गैंग, गैंगस्टर, कुख्यात ये सब बोला जा रहा है। तो आप क्या क्या कहना है? अगर आप Munger से हैं तो खास करके प्रतिक्रिया जरूर दें कमेंट बॉक्स में कि आपके तरफ माहौल किसका है, हवा किसकी है, कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें। जय भीम, जय भारत।